Bihar udyami अनुदान योजना को लेकर तीन बड़ी अप्डेट यहाँ पे निकल के आई हुई है, जो कि सभी के लिए महत्वपूर्ण होने वाला है। चाहे आप 10 लाख वाला योजना के लिए अप्लाई किए हैं या फिर जो है 2 लाख वाला योजना के लिए अप्लाई किए हैं, सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना यहाँ पे निकल के आया हुआ है। सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोग को पहला अप्डेट दिखाता हूं, जो कि आप लोगों का पेपर कटिंग के माध्यम से दिया गया है। यहाँ पे देखिए मेरे पास जो है एक पेपर कटिंग पड़ा हुआ है और यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि सीएम udyami yojana तीन सौ तिरानवे लाभुकों का चयन दस्तावेज के अभाव में खारिज। यानी दोस्तों यहाँ पे क्या है कि तीन सौ तिरानवे लोगों का जो नाम है उसको यहाँ पे हटा दिया गया है और लगभग जो है इनका यहाँ पे फॉर्म रिजेक्ट हो चुका है। अब इनको यहाँ पे लाभ नहीं मिलने वाला है। अब ये हुआ क्यों है? क्योंकि आप लोग का जो चयन दस्तावेज है वो आप लोग यहाँ पे सही नहीं था, इस कारण से उनका जो यहाँ पे नाम है उसको यहाँ पे हटाया गया है। तो अगर आपने जो है वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में जो 10 लाख रुपए वाला यहाँ पे उद्यमी अनुदान योजना होता है उसके लिए यहाँ पे आवेदन किया था और आप लोग का सिलेक्शन हो गया था, तो हो सकता है कि आपका नाम हटा दिया गया होगा। आप एक बार जो है लिस्ट जाकर चेक कर लीजिए, एक बार लॉगिन करके चेक कर लीजिए कि आपका नाम है या फिर नहीं है। यहाँ पे देखिए जानकारी दिया गया है कि वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में मुख्यमंत्री udyami yojana एवं मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक udyami yojana के तहत नौ हजार दो सौ सैंतालीस आवेदकों में तीन सौ तिरानवे आवेदकों का चयन निरस्त कर दिया गया है। दरअसल इन सभी आवेदकों ने चयन समिति को ढेर सारी जरूरी कागजात उपलब्ध नहीं कराए। तो सबसे पहला तो अप्डेट ये निकल के आया हुआ है कि तीन सौ तिरानवे लोगों का यहाँ पे जो नाम है उसको यहाँ पे हटा दिया गया है और हो सकता है कि और भी लोगों का नाम हटाया जाए। अगर आप लोग डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करते हैं, अपना डॉक्यूमेंट नहीं देते हैं, तो ऐसे में आप लोग का जो नाम है उसको यहाँ पे काट दिया जाएगा और आप लोग को यहाँ पे जो दस लाख रुपए का लाभ मिलने वाला है वो पैसा आप लोग को यहाँ पे नहीं दिया जाएगा। तो सबसे पहला अप्डेट ये निकल के आया हुआ है। अब सेकंड जो अप्डेट है दोस्तों वो इसी से रिलेटेड है कि अब आप लोग वहाँ पे जो डॉक्यूमेंट है वहाँ पे अपलोड करना होगा। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए सरकार ने यहाँ पे जो नोटिफिकेशन जारी किया है। सबसे पहले आप लोग जो है उद्यमी अनुदान योजना की वेबसाइट पे आइएगा और यहाँ पे देखिए आप लोग का नोटिस जारी किया गया है कि मुख्यमंत्री udyami yojana अंतर्गत वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में प्रथम किस्त प्राप्त कर चुके लाभुकों को, जिनको प्रथम किस्त प्राप्त हुए नब्बे दिन हो गया है, अपना उपयोगिता प्रमाण पत्र अपलोड करने हेतु उद्यमी पोर्टल पुनः खोला जा रहा है। यानी दोस्तों यहाँ पे क्या है कि मान लीजिए आप लोग का वेरिफिकेशन हो गया था और आप लोग को जो पैसा है वो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट यहाँ पे आप लोग को मिल चुका है। अब आप लोग को करना क्या होगा, अब आप लोग को अपना जो डॉक्यूमेंट है उसको यहाँ पे अपलोड करना होगा, जिससे कि आप लोग का जो उपयोगिता प्रमाण पत्र होता है वो आप लोग को यहाँ पे अपलोड करना है। उपयोगिता प्रमाण पत्र में दोस्तों जो भी आप लोगों ने यहाँ पे मशीन खरीदा है उसका जो जीएसटी बिल है वो आप लोग यहाँ पे अपलोड करना होगा। साथ में आप लोग यहाँ पे जो शॉप है या फिर जो भी आप लोग यहाँ पे बिजनेस है उसका आप लोग का जो फोटो है वो आप लोग यहाँ पे अपलोड करना होता है। तो उसके लिए सरकार ने यहाँ पे पोर्टल ओपन कर दिया है। अगर आप लोगों ने अपलोड कर दिया है तब तो अच्छा है, अगर आप लोगों ने अपलोड नहीं किया है तो दोबारा आप लोग को मौका दिया जा रहा है। अभी आप लोग को यहाँ पे अपलोड करना होगा। बस आप लोग को ध्यान ये रखना है कि आप लोग का जो यहाँ पे पोर्टल पे अपलोड करने का समय दिया गया है वो तीस चार दो हज़ार चौबीस तक यहाँ पे निर्धारित किया गया है, यानी कि तीस तारीख तक आप लोग यहाँ पे जो अपना डॉक्यूमेंट है उसको अपलोड कर लीजिए, उपयोगिता प्रमाण पत्र जो है उसको अपलोड कर दीजिए, नहीं तो बाद में आप लोग का जो लाभ है वो यहाँ पे नहीं दिया जाएगा और हो सकता है कि जो पैसा आप लोग का दिया गया है उसके बाद आप लोग को पैसा भी ना मिले। तो ये आप लोग का जो है दूसरा अप्डेट है।
थर्ड जो अप्डेट निकल के आ रहा है दोस्तों, वो आप लोग का लघु उद्यमी अनुदान योजना, जिसमें कि आप लोग को दो लाख रुपया दिया जाता है, उसको लेकर यहाँ पे जारी किया गया है। और यहाँ पे देखिए पोर्टल पे ही उसका भी यहाँ पे सूचना दिया हुआ है कि bihar laghu udyami yojana अंतर्गत वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में वैसे लाभार्थी जिन्हें प्रथम किस्त प्राप्त नहीं हुआ है, उन्हें अपना बैंक विवरण पोर्टल पर आधातन करने हेतु दिनांक तीस चार दो हज़ार चौबीस तक का समय निर्धारित किया जाता है। यानी दोस्तों यहाँ पे क्या है कि अगर आप लोग का जो सिलेक्शन है वो लघु उद्यमी अनुदान योजना में हुआ था, लेकिन अभी तक जो पचास हजार रुपये का जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट है वो आप लोग को यहाँ पे नहीं मिला है, तो आप लोग को अपना जो यहाँ पे अकाउंट डिटेल है उसको यहाँ पे अप्डेट करने की आवश्यकता है। तो अब आप लोग को करना क्या होगा, या तो आप अपना एक नया अकाउंट यहाँ पे ओपन करवा कर या फिर जो है कोई और अकाउंट आपके पास उपलब्ध है तो उस अकाउंट का जो डिटेल है वो आप यहाँ पे अपलोड कर दीजिए। अगर आप लोग यहाँ पे पैसा मिल चुका है तब आप लोग को ये करने की आवश्यकता नहीं है। और इसके लिए भी तीस चार दो हज़ार चौबीस तक का जो समय है, यानी कि इसी महीने तक का आप लोग का जो समय है, तो अगर आप लोग को पैसा नहीं मिला है तो जल्दी से आप लोग यहाँ पे अपलोड कर दीजिए। किनको किनको यहाँ पे अपलोड करने की आवश्यकता है उसका जो लिस्ट है वो यहाँ पे दिया हुआ है, क्लिक करने पे आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे जो पूरा लिस्ट है वो आप लोग यहाँ पे दिया हुआ है। अगर इस लिस्ट में आप लोग का नाम है तो आप लोग यहाँ पे जो बैंक खाता है वो यहाँ पे अपडेट करने की आवश्यकता है। अगर आप अपडेट नहीं करते हैं तो आप लोग को पैसा यहाँ पे नहीं दिया जाएगा। बहुत सारे लोगों का यहाँ पे नाम है इस लिस्ट में, तो आप एक बार लिस्ट देख लीजिएगा। आप लोग को लिस्ट यहाँ पे जो है डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद कंट्रोल एफ दबाइएगा। अगर फोन में कर रहे हैं तो ऊपर में जो है कुछ इस तरीके से सर्च का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आप लोग को जो है अपना नाम लिखना है। मान लीजिए मैं आप लोग को दिखाने के लिए एक नाम यहाँ पे लिख रहा हूँ और यहाँ पे जो आप लोग का नाम है वो शो कर देगा। और इस तरीके से आप लोग यहाँ पे जो है चेक कर सकते हैं कि आपका नाम है या फिर नहीं है। और अगर आप लोग का नाम रहता है तो आप लोग को जो है इस पोर्टल पे आना है और नीचे यहाँ पे देखिए आप लोग का जो है अप्डेट का लिंक मिलता है, क्लिक करने पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ से लॉगिन करके आप लोग का जो बैंक अकाउंट है वो आप यहाँ पे अप्डेट कर दीजिएगा। तो ये जो है तीन बड़ी अप्डेट यहाँ पे निकल के आई हुई थी, तो मैंने आप लोग को यहाँ पे जानकारी दे दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर इस वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।